हेडलाइंस के बाद चलिए रुक करते हैं खबरों का। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के वल्लभ भवन मंत्रालय एनेक्सी दो में आपदा प्रबंधन के लिए स्थापित राज्य स्तरीय सिचुएशन रूम का लोकार्पण किया। मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहेगा, डैम के गेट खुलेंगे तो कहीं बाढ़ के हालात तो नहीं है, ये सब जानकारी सिचुएशन रूम में लाइव रहेगी। इसके बाद तत्काल रेस्क्यू कर जिंदगियां बचाई जा सकेंगी। मौसम विभाग से मिलने वाली भारी बारिश की चेतावनी सभी जिलों को तुरंत बताई जा सकेगी। इसका इस्तेमाल अर्ली वार्निंग सिस्टम के रूप में होगा। इस तरह प्रदेश में बाढ़ के हालात पर सरकार एक ही जगह से नजर रख सकेगी। वहीं मुख्यमंत्री चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होशंगाबाद, सीहोर, भोपाल समेत कई जिलों की पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों से बात भी की। उन्होंने नर्मदा नदी के किनारे बाढ़ से निपटने के इंतजामों का जायजा लिया, साथ ही उपलब्ध संसाधनों की जानकारी ली। करीब 45 मिनट तक मुख्यमंत्री अधिकारियों से संवाद करते रहे। मुख्यमंत्री ने कई डैम, नदी समेत शहरों में लगे कैमरों से लाइव लोकेशन भी देखी।